ऑनलाइन वाले बच्चे स्क्रीन आ गई, वॉइस आ रही सही, एक बार बता दें। वासवी, वॉइस आ रही? वासवी, वासवी, देखिए आपका फंक्शन टॉपिक स्टार्ट हुआ था जिसमें मैंने फंक्शन क्या है, कैसे वर्क करता है और साथ में कंस्ट्रक्टर, विद कंस्ट्रक्टर या विदाउट कंस्ट्रक्टर, ये सारी चीजें डिस्कस कर ली थी, ठीक है। अब आज के क्लास से मैं स्टार्ट कर रहा हूं, जैसे 2023-24 का स्पेसिमेन पेपर आया था तो उसमें फंक्शन का प्रोग्राम कैसे आया था उसको सॉल्व करके देखते हैं। फिर उसके बाद जो है आपका 2023 में जो बोर्ड का पेपर हुआ था उसमें जैसा क्वेश्चन का पेपर आया था, फंक्शन का प्रोग्राम आया था, उसको सॉल्व कर। तो यानी कि अगर बोर्ड के क्वेश्चन आप सॉल्व करने लगते हो तो इसका मतलब आपको आ गया फंक्शन। तो सीधे सीधे आपको मैं वहीं लेके चल रहा हूँ कि सीधे बोर्ड का पेपर आपको सॉल्व करना आना चाहिए और उनमें जो चीजें आपको नहीं आती, जैसे मैं बहुत सारे क्वेश्चन बना बना के आ, कराता रहता था, तो उसकी जरूरत ही नहीं, क्योंकि बोर्ड में ही इतने साल गुजर चुके हैं कि अगर सिर्फ उसी के क्वेश्चन सॉल्व कर ले तो आपको सारा अंदाजा मिल जाएगा, ठीक है ना। तो देखिए ये आपका 2020 23 का 24 का आपका स्पेसिमेन पेपर दिया है, जिसमें आपका पहले ही फंक्शन का ये प्रोग्राम दिखाई पड़ रहा है। इसमें क्लास का नाम एम्प्लॉई है, वेरिएबल में E N O, E name, age, basic ये दिया गया है। और मेंबर मेथड में अब देखो ये क्या है, विद कंस्ट्रक्टर या विदाउट कंस्ट्रक्टर, क्योंकि इसमें क्लास का नाम नहीं फंक्शन में है, इसका मतलब विदाउट कंस्ट्रक्टर है। तो यानी ऐसे पॉसिबल है कि जरूरी नहीं कंस्ट्रक्टर रखा ही जाए। कंस्ट्रक्टर अगर होता भी है तो बस उसमें डिफॉल्ट कंस्ट्रक्टर ज्यादातर मिलता है, और डिफॉल्ट कंस्ट्रक्टर में आपको डिफॉल्ट वैल्यू जो ऊपर वेरिएबल देखे थे उसकी डिफॉल्ट वैल्यू डाल दीजिए, बस काम खत्म। तो यहाँ पर आपका वर्ड एक्सेप्ट में वैल्यू इनपुट करानी है, वर्ड कैलकुलेट में ये जो डेटा दिया है इसके हिसाब से T A D H R A P F इस टाइप की ये सारी चीजें निकाल ली हैं, और वर्ड प्रिंट में प्रिंट कर देना, और वर्ड मेन के अंदर ये सारे फंक्शन कॉल कर लेना, बस इतना ही है, ठीक है। तो मैं इसको आपको दिखाता हूँ, और आप आपके लिए खाली इतना ही है कि आप हिंट के रूप में क्वेश्चन चाहे ना नोट कीजिए हिंट में, क्योंकि क्वेश्चन का सोल्यूशन में सारा क्वेश्चन आ ही जाता है, है ना, सारा डेटा। तो आप कर, इतना कर सकते हैं कि आप लिख दीजिए स्पेसिमेन पेपर 2023-24 एम्प्लॉय, वो मैं अभी आपको लिख के दिखा ही रहा हूं, जैसा हम लिखे वैसा लिख लेना।
अच्छा, यहाँ पे एक खास बात दी गई, इस चीज को अगर आप गौर कर पाए हो तो ठीक है, नहीं तो हम बता रहे हैं। इसमें वेरिएबल के नाम जो बताए गए हैं उनके डेटा टाइप, डेटा टाइप नहीं बताए गए हैं। इसका मतलब आपको खुद दिमाग में सोचना है कि ये कोई भी क्वेश्चन होगा किसी रियल लाइफ के एग्जाम्पल से ही लिया गया होगा। जैसे यहाँ पे एम्प्लॉय का लिया गया है तो वहां पे नेम लिखा है तो आपके दिमाग में आना चाहिए कि वो स्ट्रिंग टाइप का चाहिए। आपका जो है बेसिक लिखा है, बेसिक सैलरी, तो इसका मतलब आपके दिमाग में आना चाहिए कि सैलरी आपकी पॉइंट में हो सकती है, इसका मतलब डबल टाइप का ले लो। कोई ग्रेड है तो आपका कैरेक्टर टाइप वेरिएबल ले लो। इस तरीके से आपको अपने आप गेस लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो क्लास का नाम एम्प्लॉय है। हाँ, सबसे पहले इंपोर्ट वाली लाइन, इंपोर्ट और पूरी लाइन लिख लीजिएगा, क्लास और पूरा एम्प्लॉय स्मॉल में है, वैसे ई कैपिटल हो सकता था रूल के अकॉर्डिंग, लेकिन नहीं दिया गया है। एम्प्लॉय, अब उसके बाद कर्ली ब्रैकेट खुल जाता है, जैसे स्ट्रक्चर में बताया था। इसमें जैसे ई एन ओ दिया है, एम्प्लॉय नंबर सामने लिखा है, तो नंबर है तो आई एन टी ले सकते हैं आप, I N T E N O. अच्छा, वेरिएबल के नाम बदलेंगे नहीं, जैसा दिया है एज इट इज वैसा उतारना पड़ेगा, अपर केस लोअर केस भी नहीं कर सकते। फिर उसके बाद आपका ई नेम है, नेम ऑफ एम्प्लॉय, तो स्ट्रिंग टाइप का हो जाएगा ई नेम। ये करना सीख जाइए, समझिए फंक्शन का प्रोग्राम आपका। अब एज है तो इंटीजर ही होगा, अब एज को पॉइंट में ना ले लीजिएगा। और बेसिक सैलरी तो डबल टाइप का, डबल बेसिक, बेसिक नाम से दिया गया है। तो देखिए इतना ही काम करना पड़ता है, आपका दो नंबर पक्का है कि आपने वेरिएबल और क्लास सही तरीके से इंपोर्ट वाली लाइंस लगाकर अभी तक सब कुछ सही सही डिक्लेयर कर लिया। अब आपका स्टार्ट होता है मेंबर फंक्शन। मेंबर फंक्शन में वर्ड एक्सेप्ट, पूरा फोकस यहां कीजिए और ज्यादातर हमसे पूछने की कोशिश कीजिए, ठीक है, जिसे चार बच्चे और भी जान पाए कि कोई क्वेश्चन है जो उनको आता है नहीं आता है। तो word except, curly bracket start किया। अब आपको याद होगा जहां कहीं भी वैल्यू इनपुट होनी है वहीं पे स्कैनर लगाते हैं। तो scanner S C is equal to new scanner system dot in. उसके बाद आपका एस ओ पी एल एन में अब आपको यहाँ पर एक दिमाग लगाना पड़ेगा। जितने भी वेरिएबल दिए गए हैं तो सब में S C dot next I N T थोड़ी लिखा जा सकता है, तो आपको पहचानना पड़ेगा कौन से ऐसे वेरिएबल हैं जो कैलकुलेशन वाले वेरिएबल हैं, कौन से ऐसे वेरिएबल हैं जो कैलकुलेट होने हैं। तो कैलकुलेशन में आपका जो है, अ, बेसिक सैलरी खाली है, बाकी सब नॉर्मल वेरिएबल, सिर्फ वैल्यू इनपुट करा के प्रिंट कराना और कुछ नहीं करना है। तो यहाँ पर वैल्यू इनपुट करने में आपको कौन कौन सी वैल्यू इनपुट हो, तो आप कंफ्यूज हो जाओगे कि इतने सारे वेरिएबल हैं। तो पहला तो कि क्वेश्चन की कमेंट लाइन में साफ-साफ लिखा होता है, जैसे इसमें लिखा है accept the detail of employee using scanner class. तो डिटेल ऑफ एम्प्लॉय का मतलब ऊपर जितने वेरिएबल दिए हैं सारी चीजें आपको इनपुट करानी है। और यह ज्यादातर स्पेसिफाई कर दिया जाता है कि इनपुट नेम, सैलरी और ये वो जो भी है वो स्पेसिफाई कर दिया जाता है, तो आप उसके हिसाब से चल सकते हैं। और यहाँ पे मैंने बताया था कि हर चीज आप इनपुट अलग-अलग लेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले कौन सा वेरिएबल था बच्चों, एंटर। अब यहाँ पे मैसेज में ई एन ओ नहीं लिख देंगे, मैसेज में पूरा लिखिए, मतलब ऐसा लिखिए जिससे कि समझ में आए। जैसे मैंने एम्प्लॉय पूरा नहीं लिखना चाहते तो एमपी लिख दिया, एमपी डॉट, तो enter EMP, number, employee number message दे दिया। और वेरिएबल का नाम ई एन ओ था, इज इक्वल टू कैसा था, इंटीजर, नेक्स्ट I N T. सारे इनपुट अलग-अलग लीजिएगा, ध्यान दीजिएगा इस चीज का। उसके बाद फिर S O P L N enter EMP name, और नेम के लिए नेम ही वेरिएबल था, अच्छा ई नेम था, E name is equal to S C dot next line. उसके बाद फिर next variable S O P L N EMP age, enter EMP age, और यहाँ पे आपका एज में एज नाम का ही वेरिएबल यूज किया गया है, तो age is equal to S C dot next I N T. अब शायद लास्ट बचा है, हाँ, S O P L N enter basic salary.
और यहाँ पे ई बेसिक था या खाली बेसिक था? Basic is equal to S C dot next double. एक सिंगल नंबर नहीं कर सकता, ये इतना अच्छा प्रोग्राम होता है। अब अब यहाँ पर आ, कुछ अनजान बच्चे जो प्रोग्रामिंग को बहुत ध्यान से नहीं पढ़ रहे हैं उनके सामने ये दिक्कत आने वाली है कि फंक्शन में जो कहा गया उतना काम हो गया, इसका मतलब कर्ली ब्रैकेट बंद कर देना चाहिए, लेकिन वो क्या करेंगे, इसी के नीचे दूसरा फंक्शन चालू कर देंगे। आपको यहाँ पर कर्ली ब्रैकेट जो ओपन था वो क्लोज कर देना है, ये हमेशा याद रखना है। उसके बाद ही नया फंक्शन स्टार्ट करना है। नेक्स्ट फंक्शन क्या है? नेक्स्ट फंक्शन है वॉइड कैलकुलेट। वॉइड कैलकुलेट। अब वॉइड कैलकुलेट में कहा गया है to calculate net salary as per given specification. Net salary निकालने का फॉर्मूला बताया गया कि net salary is equal to basic salary plus HRA plus TA minus PF. और एचआरए, डीए और पीएफ जो है निकालने का फॉर्मूला दिया गया है कि एचआरए बेसिक सैलरी का 18.5% है, ऐसे डीए और पीएफ है। तो आपको नेट सैलरी में क्योंकि एचआरए, डीए और पीएफ तीनों चीजें कैलकुलेट होनी है, तो इसका मतलब पहले आपको एचआरए, डीए, पीएफ निकालना पड़ेगा, जो परसेंटेज दिया गया है उसका बेसिक सैलरी का। तो यहाँ पर मैं पहला वेरिएबल ले रहा हूं। अब अब यहाँ पर आपको एक नई चीज पता चल रही कि ग्लोबल वेरिएबल जो थे वो थे, लेकिन लोकल वेरिएबल आपको डिक्लेयर करने पड़ेंगे, लोकल वेरिएबल आपको डिक्लेयर करने पड़ेंगे। तो यहाँ पर आप लिखोगे, यस बेटा, हाँ, लोकल वेरिएबल अपनी मर्जी से चाहे जितने ले सकते हैं और चाहे जिस टाइप के, जैसी आपकी रिक्वायरमेंट है क्वेश्चन की। ऊपर कहां दिया है ना, ग्लोबल वेरिएबल नहीं है, लोकल में तो फॉर्मूले के रूप में बताया गया है, बाकी आपको डिक्लेयर करना है आपकी मर्जी, आप एचआरए नाम रखें, एच हाउस रेंट अलाउंस नाम रख दें, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो यहाँ पे हम पहले एचआरए निकाल रहे हैं डबल। अब क्योंकि ये सब परसेंटेज में है तो डबल में निकलेगा, तो double HRA is equal to basic, basic salary का उसमें साफ साफ लिखा है 18.5%, तो 18.5 डिवाइडेड बाई 100, ये एचआरए निकल गया आपका। हाँ, अब यहाँ पे 18.5 लिखा हुआ है तो पहले पॉइंट में इसका मतलब 100.0 लिखने की जरूरत नहीं है, लेकिन अगर आपकी आदत में पड़ चुका है तो कोई गलत बात नहीं, वो बहुत अच्छी बात मानी जाती है अगर आदत में पड़ा है। फिर आप डबल।
डबल में है आपका DA, dearness allowance, DA is equal to basic salary का into seventeen point four five upon hundred. उसके बाद PF, PF is equal to basic salary का eight point ten, eight point ten upon hundred. उसके बाद अब आप यहाँ पे नेट निकाल सकते हैं। अब यहाँ पे ये प्रोग्राम देते समय जो गलती की है उन्होंने, ये मैं आपको पहले से ही बता दूँ। आप याद रखिए कि यहाँ पे एक वर्ड होता है scope of variable. Scope of variable का मतलब है कोई वेरिएबल कहां से कहां तक एक्सेस किया जा सकता है, ये कहां पर यूज किया जा सकता है, कहां पर यूज नहीं किया जा सकता। तो जितने भी ऊपर वेरिएबल थे वो सब ग्लोबल वेरिएबल कहे जाते हैं। और ग्लोबल वेरिएबल का मतलब केंद्र सरकार, जैसे मोदी जी की, तो केंद्र सरकार में कोई भी नियम बनता है तो इसका मतलब वो सारे स्टेट जितने भी भारत के हैं सब जगह लागू होगा। लेकिन अगर यूपी गवर्नमेंट कोई रूल बनाती है तो सिर्फ यूपी में ही लागू होगा। तो यूपी गवर्नमेंट का मतलब लोकल वेरिएबल और ग्लोबल वेरिएबल का मतलब केंद्र सरकार, ठीक है। अब यहाँ पे नेट सैलरी की बात आ रही है, तो नेट सैलरी के लिए ऊपर कोई वेरिएबल नहीं लिया गया है, ठीक है, कोई वेरिएबल नहीं लिया गया है। और यहाँ पे जैसे ही आपने H R A, P A, P F, D A लिया है, ऐसे नेट सैलरी का एकदम से इन्होंने डाल दिया। तो अगर नेट सैलरी वेरिएबल ग्लोबल नहीं हुआ तो वो इस इस फंक्शन के अंदर अगर डिक्लेयर कर दोगे तो इसी फंक्शन में यूज हो सकता है, इस फंक्शन से बाहर नहीं जा सकता है। अब हमें तो नीड है बाहर ले जाने की, क्यों? क्योंकि प्रिंटिंग तो डिस्प्ले में होनी है ना, तो यानी कि वो नेट वाला जो वेरिएबल है वो डिस्प्ले में जाना चाहिए। और यहाँ पे अगर डिक्लेयर करोगे तो जा ही नहीं सकता रूल के अकॉर्डिंग, क्योंकि उसका स्कोप वेरिएबल यहाँ से कर्ली ब्रैकेट खुलेगा और यहाँ पे बंद होगा, तो यानी इतने में ही यूज हो सकता है। तो ये गलती हम लोग सुधारेंगे, क्योंकि वो तो स्पेसिमेन पेपर है, अगर बोर्ड का पेपर होता तो खुद ही आपको नंबर मिलते इस चीज के। तो वैसे तो साफ साफ इनकार है कि कोई भी ग्लोबल वेरिएबल आप यहाँ पर बढ़ा नहीं सकते बिल्कुल भी, लेकिन हम लोग यहाँ पे बढ़ाएंगे क्योंकि हमारे पास नेट नाम का वेरिएबल नहीं दिया है और प्रिंटिंग हमारी डिस्प्ले में होनी है, इस वजह से बढ़ाएंगे। तो ये एक वेरिएबल हमें एक्स्ट्रा बढ़ाना पड़ेगा। अगर किसी के पल्ले ना पड़ा हो एक बार पूछ जरूर लीजिए। ये अगर यहां नहीं है, यहां है तो हर फंक्शन में यूज हो सकता है, और यहां नहीं है और तुमने कैलकुलेट में अगर डिक्लेयर कर दिया तो फिर वो डिस्प्ले में नहीं जा पाएगा, और प्रिंटिंग डिस्प्ले में ही होनी है। कारण समझ गए सारे बच्चे?
तो ये नेट वाला वेरिएबल खाली मैंने ऊपर डिक्लेयर किया है, वो भी हम जानते हैं कि वो गलती हुई है इस वजह से, अदरवाइज आपको जरूरत नहीं थी। अब यहाँ पे देखो नेट वाले वेरिएबल को हम डिक्लेयर नहीं कर रहे हैं, सीधे यूज करेंगे। नेट इज इक्वल टू, और फॉर्मूला दिया है basic, basic plus H R A plus D A minus P F. ये फॉर्मूला गिवन है क्वेश्चन में, तो मैंने लगा दिया। और साथ में इन्होंने एक कंडीशन भी दे दी है, इफ, इसको जरा सुनो और बता, बन, बना के बताना, if the age of employee is above 50 then get gets a additional allowance rupees 5000। यानी कि अगर एम्प्लॉय की एज जो है चेक करो, अगर वो 50 से अबव है तो उसको पांच, पांच हजार रुपए का एडिशनल अलाउंस और भी मिलेगा। तो नेट आपका क्या है, ये है नहीं, अभी तो नेट यही है ना, अब इसमें 5000 का अलाउंस और मिलेगा वो कह रहे हैं। तो आप, आप, आप यहाँ पे चाहो तो पहले वो कंडीशन यहाँ लगा लो, उसके बाद ही नेट निकालो, है ना। और चाहो तो कोई बात नहीं, जो निकल गया निकल गया, अब यहाँ पे इफ कंडीशन लगा दो, इफ जो एज है ग्रेटर देन 50 अगर है तो नेट में, नेट सैलरी में, net salary is equal to या net salary plus is equal to 5000, तो नेट सैलरी में ही ऐड होना है, है ना। तो आप बाद में भी लगा सकते हो, पहले भी लगा सकते हो, बस ये कंडीशन और हो गई। और उसके बाद आपका काम खत्म, तो इसका मतलब ये आपका कंप्यूट वाला क्वेश्चन, कैलकुलेट वाला कंप्लीट हो गया। अब आपका यहाँ पे क्या है, वर्ड प्रिंट है, वर्ड प्रिंट। हाँ बिल्कुल बच्चा, पूछना बहुत जरूरी है, पूछोगे नहीं तो आएगा नहीं। नेट इज इक्वल टू जीरो नहीं किया है तो क्योंकि हमारे यहाँ पे ये वाले पार्ट में अगर आप गौर करो, यहाँ पे नेट आ चुका है और यहाँ पे इक्वल साइन के इधर साइड में नेट यूज नहीं हुआ है, इसका मतलब उसमें जीरो हो या ना हो कोई फर्क नहीं पड़ता है। अगर net is equal to net plus करके होता यहाँ पर तो फर्क पड़ता। तो फिर आप क्या करते उस केस में? उस केस में डिक्लेयर नेट ऊपर है, लेकिन उसको आ, क्योंकि कंस्ट्रक्टर दिया नहीं गया है और कंस्ट्रक्टर में ही नेट इज इक्वल टू जीरो या एज इक्वल टू जीरो दिया जा सकता है, तो आप यहाँ पर ये वेरिएबल डिक्लेयर करने से पहले यहीं पर नेट इज इक्वल टू जीरो लिख देते, semi net is equal to zero semicolon, और उसके बाद फिर ये वाली लाइन यूज करते। यानी किसी भी वेरिएबल को किसी भी फंक्शन में कोई भी डिफॉल्ट वैल्यू डालना हो डाल सकते हैं आप। काम कंस्ट्रक्टर का है ये, और अगर कंस्ट्रक्टर नहीं है तो जिस वेरिएबल में भी कोई फिक्स वैल्यू चाहिए, जैसे फैक्टोरियल वैल्यू में एफ इक्वल टू वन चाहिए, तो कैलकुलेट वाला जो फंक्शन होगा तो int f डिक्लेयर तो ऊपर है, लेकिन f इक्वल टू वन यहां पे लिखेंगे, इनिशियलाइजेशन यहां पे करेंगे। अच्छा क्वेश्चन था, आपने पूछ लिया, अच्छा किया। उसके बाद अब वॉइड आपका डिस्प्ले प्रिंट है, वॉइड प्रिंट। वॉइड प्रिंट में अब इसमें साफ साफ लिखा है टेबुलर फॉर्म में दिया गया है, तो टेबुलर फॉर्म आपको बताया जा चुका है। सबसे पहले यहाँ पर एस ओ पी एल एन में हेडिंग बनाइए, तो यहाँ पे E N O slash T, फिर आपका ई नेम है, ई नेम स्लैश टी, उसके बाद एज है, एज स्लैश टी, और फिर आपका बेसिक है, बेसिक स्लैश टी, और उसके बाद आपका नेट है, और फिर डबल कोट्स बंद कर दीजिए। ठीक है, ये रहेगा। अब इसके नीचे वैल्यू प्रिंट करानी है, तो वैल्यू प्रिंट कराने में हमेशा वेरिएबल्स यूज होते हैं, पता है ना सबको। तो एम्प्लॉय नंबर के लिए ई एन ओ लिया है आपने, प्लस अब आपको स्लैश टी को सिंगल कोट्स या डबल कोट्स में अलग से लिखना पड़ेगा, हर बार प्लस लगाना पड़ेगा। नेम के लिए ई नेम ये वेरिएबल है, फिर प्लस स्लैश टी, और एज के लिए एज नाम का ही वेरिएबल है, प्लस स्लैश टी, और आपका बेसिक और नेट बचा है। बेसिक के लिए बेसिक ई बेसिक था, बेसिक नाम का ही वेरिएबल है, भाई इसको चेक करते रहना, प्लस स्लैश टी, और उसके बाद प्लस, और नेट के लिए हमारे पास हमने नेट ही लिया है, कंप्लीट हो गया। तो देखो जहां पे वेरिएबल वाली लाइन होती है वहां पे तो हर बार प्लस लगा के ही स्लैश टी को डबल कोट्स में करना है, लेकिन ऊपर कहीं कुछ ऐसा नाटक नहीं, एक डबल कोट्स स्टार्ट होगा ये वाला और लास्ट में एक बंद होगा, बीच में स्लैश टी लगाते चले जाइए, आपका डिस्प्ले कंप्लीट हो गया, फंक्शन क्लोज। उसके बाद में अब आपको पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन बनाना है, पब्लिक स्टैटिक void main string args, ये ऑप्शनल है लेकिन आप लिख लीजिए हमेशा क्योंकि वो बेसिक फॉर्मेट है। अच्छा बच्चों बताओ जरा जल्दी से कि वॉइड मेन में क्या कराया जाता है? फंक्शन कॉल कराए जाते हैं, उसके लिए पहले क्या करना जरूरी है? क्लास का ऑब्जेक्ट बनाना जरूरी है। तो क्लास का ऑब्जेक्ट कैसे बनता है? Class name space obj is equal to new space class name गोल वाला ब्रैकेट सेमीकोलन। तो employee obj is equal to new और फिर एम्प्लॉय और गोल वाला ब्रैकेट सेमीकोलन। उसके बाद सारे फंक्शन कॉल कराने के लिए आपको obj डॉट करके कॉल कराना होता है। तो obj dot accept, obj dot calculate, obj dot print, और फिर आपका लास्ट में public static void main close हो जाएगा और क्लास। और ये वाली लाइन एक लिखना की आदत डाल लीजिए, एंड ऑफ क्लास, जिससे कि फॉर्मेलिटी तो हो ही जाए कि हमने कमेंट लाइन का यूज किया, क्योंकि अच्छा माना जाता है कमेंट लाइन का यूज करना। तो बीच में भी हम बहुत ज्यादा जगह कर सकते हैं, जैसे हम यहाँ पर इन तीनों के लिए कमेंट लाइन लिख सकते हैं, फंक्शन कॉलिंग, कॉलिंग, ठीक है, हो गया। एक बहुत ही जरूरी चीज है और हम जाने कब से रटते चले आ रहे हैं। आप लोग समझिए कि क्वेश्चन पूछना बहुत जरूरी है, क्योंकि आ, और क्वेश्चन पूछे ना पूछे, कई बच्चों को तो यही याद नहीं रहता कि हमें क्वेश्चन पूछना भी है नहीं पूछना है। तो क्वेश्चन पूछने का सही तरीका यह है, सिर्फ अटेंटिव रहना है आपको। क्या कि जैसे मैंने ये लाइन जब लिखी या पूछी थी, मैंने ये लाइन पूछी थी तो कई बच्चों के मुंह चल रहे थे और कई बच्चे शांत बैठे थे और कई बच्चे बीच वाले थे वो खाली ऐसे ऐसे कर रहे थे, सर हिला रहे थे, ठीक है। तो इसका मतलब वो सारे बच्चे जब ये लाइन मैंने पूछी या मैं बुलवा रहा था और उनके मुंह से मुंह नहीं, आवाज नहीं निकल रही थी, इसका मतलब उनको नहीं आता है। आपको कुछ नहीं करना, बहुत आसान ट्रिक है ये कि आपको एक कोई ट्रिगर सिंबल लेना है अपने लिए, ट्रिगर सिंबल।
कि जो चीजें आपको नहीं आती हैं क्लास में पढ़ाई जा रही हैं, आपने एक ट्रिगर सिंगल बना लिया कि हमारे हमें जो भी अच्छा लगता है, जैसे किसी के लिए स्टार का साइन है, किसी के लिए क्वेश्चन मार्क साइन है, कोई भी ट्रिगर सिंबल बना लीजिए। तो जैसे हम ये जब लाइन लिखा रहे थे और हमने आपसे पूछा भी था और आप जवाब नहीं दे पा रहे थे, तुरंत उसके आसपास कहीं पे भी क्वेश्चन मार्क लगा लिया ऐसे करके। इसका मतलब ये चीजें हमें याद करनी है और ऐसे कभी नहीं आप जान पाओगे। ये ये क्लास का क्वेश्चन खत्म हुआ, जैसे अगला शुरू होगा ये सब हो गया। अब दिमाग तुम्हारा दोबारा नहीं बताएगा कि इस लाइन को हम नहीं जानते थे, उसको पढ़ भी लेना चाहिए, नहीं बताएगा। तो इसका मतलब आपको कोई ट्रिगर सिंबल बना लेना है, कुछ भी, कुछ भी जो भी आपको अच्छा लगता हो, ओम बना लीजिए, कुछ भी, है ना। तो आदत में डालिए, अभी से स्टार्ट करो, कुछ मन में सोचो कि जो जो लाइन हमें नहीं आती होगी, मान लीजिए हमें ये तीनों लाइन नहीं आती तो हमने ऐसे ये पूरा आपका स्क्वायर ब्रैकेट लगाया और इसको ओम लिख लिया या स्टार साइन बना दिया या कुछ भी जल्दीबाजी में जो भी आप अच्छा से अच्छा बना, और एक ही रखना ट्रिगर सिंबल, बदलना नहीं है। और फिर अगर अलग अलग टाइप की प्रॉब्लम है तो फिर अलग अलग टाइप की प्रॉब्लम के लिए अलग अलग सिंबल आपको बनाना है। और आप जब सिंबल बना लोगे तो जब भी आप पढ़ोगे तो वो सिंबल आपके सामने आएगा, उस समय फिर देखो कि क्या अब मुझे याद आ रहा है, अब तो हम पढ़ के आए हैं ना, तो अभी भी नहीं याद आ रहा है, तो इसका मतलब कंसल्ट करना है, सबसे पहले अपने आप एफर्ट करना है। आप वीडियो देखो, आप जो अपने कुलीग्स हैं, बच्चे हैं साथ के, उनसे पूछो यार इस लाइन का क्या मतलब बताया गया था, इस तरीके से। और अगर कोई नहीं बता रहा है तो, तो इसका मतलब आपको हमसे पूछना है। हेलो जी मैम, हाँ यस, देखो इन्होंने इन्होंने जो क्वेश्चन पूछा उस पर ध्यान दो, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है किसी भी प्रोग्राम में एक दो नंबर कटवाने या बढ़वाने के लिए। जैसे इन्होंने कहा कि कंस्ट्रक्टर नहीं है और किसी वेरिएबल को इनिशियलाइज कराना है वैल्यू, तो आ, क्या आपने बताया कि कंस्ट्रक्टर तो जब नहीं बनाते हम लोग तो बाय डिफॉल्ट कंपाइलर कंस्ट्रक्टर बना ही लेता है, तो हम क्यों करें फिर? बिल्कुल सही बात है, हम क्यों करें। लेकिन वो डिफॉल्ट कंस्ट्रक्टर होता है जो कि डिफॉल्ट वैल्यू ही डालेगा, यानी जीरो, जीरो पॉइंट जीरो इस तरीके की, और हमें फैक्टोरियल वैल्यू के लिए चाहिए वन, तो वो तो डालेगा ही नहीं वन। इस वजह से अगर तुमको लगता है जीरो वाली ही प्रॉब्लम है तब तो ना बनाओ, तब आ, मतलब जीरो इनिशियलाइज ना करो कंस्ट्रक्टर ना होने पर, तब भी काम चल जाएगा। लेकिन अगर वन या कोई और डिजिट की बात है तो आपको करवाना पड़ेगा।
और उसका समाधान क्या है कि कहां करें फिर, कंस्ट्रक्टर तो दिया नहीं गया। तो जिस फंक्शन में कैलकुलेशन हो रही होगी उसी फंक्शन का कर्ली ब्रैकेट खुलने के बाद अब वहां पे आईएनटी आईएनटी ना लगा देना, आईएनटी ए ऊपर डिक्लेयर हो चुका है, अब आपको खाली ए इज इक्वल टू वन लिखना है या ए इज इक्वल टू जीरो लिखना है, जहां कहीं भी आपको लगता है उसी फंक्शन के अंदर लिखकर और सेमीकोलन लगा दीजिए, तो वो ऊपर वाला डिक्लेरेशन माना जाएगा और नीचे वाला इनिशियलाइजेशन माना जाएगा। बिल्कुल सही क्वेश्चन है आपका। ठीक है बच्चों, देखिए तो सबसे पहले पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन पे ही कंपाइलर आता है। यहां आने के बाद सबसे पहले आपने ऑब्जेक्ट बनाया क्लास का। ऑब्जेक्ट बनाते समय ही एक दो बार तो लिखना ही चाहिए आपको, जब तक आपको ये समझ में नहीं आ जाता कि हाँ ये क्लास का कंस्ट्रक्टर कॉलिंग वाला हिस्सा है। यहां पर ये कंस्ट्रक्टर कॉल हो रहा है, कंस्ट्रक्टर कॉलिंग हो रही है, तो यहां से कंस्ट्रक्टर कॉल होगा तो आप जंप करके ऊपर चले जाओगे जहां पर कंस्ट्रक्टर बना था, लेकिन कंस्ट्रक्टर तो बना ही नहीं है हमारा। ठीक है, तो ये क्या होगा, ये कंस्ट्रक्टर कॉल होगा तो डिफॉल्ट, बाय डिफॉल्ट वो java का कंपाइलर अपना कंस्ट्रक्टर बना के उसमें सारे वेरिएबल्स में जीरो डाल देगा। अब जैसे कैसे हम कैसे प्रूफ करें या माने कि आप सही कह रहे हो, टीचर से आप कह सकते हो, हम कैसे माने कि आप सही कह रहे हो कि वो अपने आप वैल्यू डाल देता है, जबकि जो है नॉर्मल प्रोग्राम जो वॉइड मेन वाला बनाते हैं उसमें आप क्या करो, एक ट्रिक है इसको समझने की कि डिफॉल्ट वैल्यू डाली जाती है java कंपाइलर द्वारा या नहीं डाली जाती। तो आप क्या करो, एक सिंपल वॉइड मेन का प्रोग्राम बनाओ, उसमें आपने आ, आ, आपका क्लास से लगाकर और आपका पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन के कर्ली ब्रैकेट तक प्रोग्राम लिख लिया, क्लास से लगाकर कर्ली ब्रैकेट तक पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन तक, और सीधे एक वेरिएबल डिक्लेयर आईएनटी ए सेमीकोलन लगा दो और फिर लिख दो एसओपीएलएन ए और कर्ली ब्रैकेट क्लोज। तो ए में हमने कोई वैल्यू नहीं डाली। अब प्रोग्राम हम रन कराएंगे, देखो क्या होता है। उसके बाद फिर ये वही प्रोग्राम अब ये फंक्शन में बनाओ। फंक्शन में ऊपर ग्लोबल वेरिएबल में आईएनटी ए लिख दिया आपने और कोई कंस्ट्रक्टर नहीं बनाया, कोई इनपुट फंक्शन नहीं बनाया, सीधे वॉइड डिस्प्ले बनाया और वॉइड डिस्प्ले में एसओपीएलएन ए प्रिंट करा दिया और फिर वॉइड मेन से ओबीजे डॉट डिस्प्ले कॉल भी कर लिया। अब क्या होगा कि जो सिंपल पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन में प्रोग्राम बनाया था उसमें तो एरर आ जाएगी इस टाइप की कि आप वेरिएबल ए को यूज कर रहे हो लेकिन उसकी वैल्यू आपने इनिशियलाइज नहीं की है, इस तरीके कोई एरर आ सकती है और कोई वैल्यू प्रिंट नहीं होगी। लेकिन जो ये फंक्शन वाला प्रोग्राम है इसमें बाय डिफॉल्ट वो कंस्ट्रक्टर बना बनता है जो हम लोग बार बार कह रहे हैं या समझ रहे हैं। तो इसमें ए में कोई वैल्यू इसमें भी नहीं डाली है, लेकिन इसमें आपका जीरो बाय डिफॉल्ट प्रिंट हो जाएगा, अपने आप जीरो प्रिंट हो जाएगा। जैसे कि आप अगर बुलियन टाइप का वेरिएबल बुलियन ए लेते हो और फिर ए को प्रिंट कराते हो तो अपने आप फॉल्स प्रिंट हो जाएगा, F A L S E false print हो जाएगा। तब तुम जान पाओगे कि कंस्ट्रक्टर वाकई में डिफॉल्ट बनता है और कंपाइलर अपने आप वैल्यू डालता है। तो यहाँ पे कंस्ट्रक्टर वाला काम हो गया। उसके बाद हमारा फंक्शन कौन सा था सबसे पहले, ओबीजे डॉट एक्सेप्ट। तो एक्सेप्ट से जंप करके आप यहां पर एक्सेप्ट पे आओगे।
ये यहां आ गए। और यहां के लिए मैंने कुछ बेसिक रूल बता दिए हैं कि स्कैनर क्लास आपको लिखना ही लिखना है जहां कहीं वैल्यू इनपुट होगी, और हर इनपुट अलग-अलग लाइन में लिखिएगा, हर इनपुट अलग-अलग लाइन में, सबका अलग-अलग सेपरेट मैसेज होना चाहिए। तो हमने यहाँ पे employee number, name, employee age और बेसिक सैलरी इनपुट कर लिए यहाँ पर, काम खत्म। अब यहाँ पर आप लोगों से गलती ये हो जाती है, एक छोटी सी मिस्टेक है। अब जैसे यहाँ पे भी एक कितनी अच्छी पॉइंट वाली बात है कि स्टार लगाकर वही क्वेश्चन के नीचे जो जो हम बताते हैं कि ये गलती हो जाती है वो नोट करते रहो, शॉर्टकट में ही सही। क्या होता है कि ग्लोबल वेरिएबल में बी बेसिक का अपर केस था और यहाँ पे लिखते समय आपने बी का लोअर केस कर दिया, या वहां लोअर केस था यहाँ अपर केस कर दिया, गलत हो गया आपका। छोटी सी मिस्टेक। वेर और यानी इसका सॉल्यूशन क्या है, वेरिएबल के नाम बदलने नहीं है, किसी भी हालत में वेरिएबल के नाम नहीं बदल सकते। तो आपने यहां पर वैल्यू इनपुट करा ली। अच्छा, वर्क करने के बाद कंस्ट्रक्टर वो फंक्शन लौट के वहीं जाता है जहां से कॉल हुआ था। तो आप कहां चले जाओगे, वर्डमैन में। और वर्डमैन में नीचे उतरोगे तो कॉपी में देखो कौन सा फंक्शन लिखा है, ओबीजे डॉट कैलकुलेट। तो कैलकुलेट से जंप करके यहां पर कैलकुलेट पे आ गए, ये कैलकुलेट पे आ गए। अब मान लीजिए बेसिक सैलरी आपकी दो दो हजार रुपए थी सपोज दैट, तो दो हजार बेसिक में होगा तो दो हजार का 18.5% निकलेगा, दो हजार का 17.45% निकलेगा, दो हजार का 8.10% निकालोगे, ये आपका पीएफ निकलेगा, और फिर ये फॉर्मूला लगा दिया तो आपकी नेट सैलरी आ गई। उसके बाद आपने कहा कि अगर एज 50 से ज्यादा है तो नेट सैलरी में पांच हजार रुपए अलाउंस के रूप में और जोड़ दो, हो गया। यही कैलकुलेशन थी। अब यहां पर आपको इंट्रोड्यूस क्या किया गया, लोकल वेरिएबल। ग्लोबल वेरिएबल जो भी हैं, ग्लोबल वेरिएबल जो भी हैं, उनके अलावा अगर कैलकुलेशन करने के लिए वेरिएबल की जरूरत पड़ रही है तो इसका मतलब वो सारे लोकल वेरिएबल होंगे और वो वहीं पे डिक्लेयर किए जाएंगे जहां पर आपका कैलकुलेशन हो रही है या जहां पर उसकी जरूरत पड़ रही है। हर, हर किसी फंक्शन में नहीं डिक्लेयर कर सकते, ये सारे वेरिएबल कैलकुलेट में ही डिक्लेयर होंगे। मान लीजिए धोखे से आप इनपुट फंक्शन में या एक्सेप्ट फंक्शन में डिक्लेयर कर दो वेरिएबल और सोचो कैलकुलेट में हम यूज कर लेंगे, नहीं यूज कर सकते। या सोचो प्रिंटिंग में यूज कर लेंगे, नहीं यूज कर सकते। वो इसी फंक्शन में स्कोप ऑफ वेरिएबल के रूल के हिसाब से यूज कर सकते हो। कैलकुलेशन होने के बाद, वर्क करने के बाद वापस लौट के वहीं चले जाएंगे और फिर से आपका ओबीजे डॉट प्रिंट कॉल होगा, ओबीजे डॉट प्रिंट। फिर आप यहां पर प्रिंट पे आओगे, ये प्रिंट पे आ गए। और प्रिंट पे आने के बाद टेबुलर फॉर्म आपको बता दिया गया, डबल कोट से स्टार्ट करो, बंद करो, बीच में स्लैश टी से सारी हेडिंग बना दो और हेडिंग में थोड़ा सा अलग कर दो कि पहला लेटर अपर केस कर दो या पूरे पूरा अपर केस कर दो, जैसे हेडिंग होती है, जैसे ई एन ओ, ये सब आप जैसे हमने ई एन ओ लिख दिया, हम यहाँ पे एम्प्लॉय नंबर भी लिख सकते थे, लेकिन हमने नहीं लिखा क्योंकि क्वेश्चन में ही दिया है, जो उसमें इनपुट आउटपुट दिया है ना उसमें ई एन ओ ही लिखा है, इसीलिए हमने इसी को हेडिंग बना दिया।
और फिर वो अलग बात है कि यही नाम से हमारा वेरिएबल भी है, तो इन दोनों में अंतर है, इसलिए ई हमने बड़ा कर दिया और ये पूरा स्मॉल रखा, ऐसे हमने प्रिंटिंग कर दी। और फिर वापस लौटोगे प्रोग्राम आपका यहाँ पर प्रिंट पे ओबीजे डॉट प्रिंट पे वापस आओगे और इसके नीचे उतरोगे, प्रोग्राम एंड हो जाएगा। कोई क्वेश्चन किसी का? ट्रिगर पॉइंट बनाना अपना, जहां पे आपके दिमाग में कोई क्वेश्चन नहीं आ रहा है, समझो आपको प्रॉब्लम है और आप पूछो। हाँ, ये हमने कहा था कि ये इफ जो है आप यहां पे भी लगा सकते हो, ठीक है, लेकिन यहां पे अगर लगाओगे तो आपको नेट is equal to zero इसी फंक्शन में यहां पे लिखना पड़ेगा, यहां पे नेट is equal to zero लिखना पड़ेगा, क्योंकि वो नेट, ये जो फॉर्मूला यूज हुआ ये इक्वल साइन के दोनों तरफ है ना, net is equal to net plus, तो नेट में कुछ होगा नहीं तो पांच हजार जुड़ेगा किसमें। लेकिन अब पहले मैंने बोल दिया था, लेकिन अब जो पढ़ाने से मुझे समझ में आ रहा है कि ये इसके बाद ही होना चाहिए था, कि पहले वैल्यू आ गई उसके बाद आप इसको यूज कीजिए, तो फिर नेट इज इक्वल टू जीरो डालने की जरूरत नहीं पड़ेगी आपको, ठीक है। तो ये आपका क्वेश्चन हो गया स्पेसिमेन पेपर 2023 का। अब मैं ले रहा हूं क्वेश्चन स्पेसिमेन वो बोर्ड पेपर 2023 का, ठीक है, बोर्ड पेपर मैं ले रहा हूं, और ये थोड़ा सा जल्दी मैं करूंगा इस, तो आप लोग भी जल्दी कीजिएगा, लिख पाए तो लिख लीजिए, नहीं तो कोई बात नहीं, आप अपने आप लिखिएगा। देखो कहां दिखाई पड़ रहा है, टेन ईयर करके लिखा होगा ये, हाँ ये आपका पेपर था। देखिए बच्चों जल्दी से देख लेंगे। <clears throat> यहां पे आपका आ, क्लास का नाम स्टूडेंट है, डेटा मेंबर में नेम, एज, मार्क्स और स्ट्रीम, और ये साफ साफ लिखा है declare the variable using appropriate data type, यानी इनके डेटा टाइप खुद ही डिसाइड करो। उसके बाद एक्सेप्ट नाम का फंक्शन है, उसमें नेम, एज, अब देखो साफ साफ लिखा है नेम, एज, मार्क्स इनपुट करना है, लेकिन बाकी और जो वेरिएबल है वो इनपुट नहीं करना है, है ना। उसके बाद यहां पे लिखा है, ये क्या लिखा है, एलोकेशन। एलोकेशन में एलोकेट द स्ट्रीम, तो इफ कंडीशन लगानी है आपको।
मार्क्स अगर ग्रेटर देन इक्वल टू 300 है, मार्क्स अगर ग्रेटर देन इक्वल टू 300 है तो आपको ये स्ट्रीम मिल जाएगी। अगर 200 से 300 के बीच के हैं तो ये स्ट्रीम मिल जाएगी, कॉमर्स स्ट्रीम, और 75 से 200 के बीच में तो ये स्ट्रीम, नहीं तो ये स्ट्रीम मिल जाएगी। तो नॉर्मली कैलकुलेट वाले फंक्शन में हमने बताया इफ एल्स इफ का क्वेश्चन आता है। अब जैसे पहला वाला क्वेश्चन उन्होंने जनरल कर दिया, इफ एल्स इफ भी नहीं रखा, सिंपल कैलकुलेशन कर दी नेट सैलरी वाली, और यहाँ पे इफ एल्स इफ बना दिया। अब वो चाहे इलेक्ट्रिसिटी बिल का हो, चाहे वो डिस्काउंट और टैक्स वाला हो, कोई भी क्वेश्चन हो सकता है। और फिर उसके बाद प्रिंट में प्रिंट कर दिया, समझ में आ रहा है? तो इसमें जो है, खैर मैं तो देख ही देख ही रहा हूं, आप लोग खाली सोल्यूशन नोट कीजिए। क्लास नेम स्टूडेंट है, एस बड़ा है। अच्छा, Java is a case sensitive language, तो आपका कैपिटल स्मॉल का बहुत बड़ा योगदान है, याद रखिएगा। थोड़ा मैं जल्दी कर रहा हूं बिना बोले। इंपोर्ट वाली लाइन, ये क्वेश्चन नंबर टू है। फिर क्लास, जल्दी लिखिएगा। फिर उसके बाद हमारे पास नेम है, स्ट्रिंग नेम, बातें नहीं करो, मैं कह रहा हूं जल्दी लिखो। पहले स्ट्रिंग, हाँ हाँ नेम है तो नेम ले लिया, वो नेम का मतलब वहां पे स्टूडेंट नेम है। अरे तो हम कहां मना कर रहे हैं, चलने तो दो हमें थोड़ा सा आगे। उसके बाद फिर एज है, आईएनटी एज, लिखते जाओ फटाफट। उसके बाद मार्क्स इंटीजर में ही हो जाएंगे, आईएनटी एमकेएस मार्क्स, और फिर स्ट्रीम जो है वो आपकी स्ट्रिंग में होगी, स्ट्रिंग कर सकते थे अगर आपको पहले समझ में आ गया है तो ऊपर कॉमा लगा के भी कर सकते थे, लेकिन स्ट्रिंग को ऐसा ना करना, बाकी सारे वेरिएबल में कर लेना, स्ट्रिंग वेरिएबल में ऐसा ना करना। उसके बाद इसमें भी बच्चों कंस्ट्रक्टर नहीं है।
इसमें आपका वर्ड एक्सेप्ट है, वर्ड एक्सेप्ट पहले ब्रैकेट स्टार्ट किया और इसमें आपका स्कैनर वाली लाइन हो जाएगी। मतलब अगर हम लोग बोले ना एक दूसरे से तो तुम घड़ी देख के देख लो, हम लोगों के पास पांच या छह मिनट कुछ थे और देखो ये प्रोग्राम हो जाएगा आपका मे बी। तो यहां पर आपको एसओपीएल में एंटर नेम, आप नेम स्टूडेंट कह सकते हो, एंटर नेम हमने ऐसे डायरेक्ट लिख दिया, आप स्टूडेंट नेम कह सकते हो। Name is equal to S C dot next line. उसके बाद एसओपीएलएन और दूसरा है आपको इनपुट करना age, enter age, age is equal to S C dot next I N T. उसके बाद एसओपीएलएन और यहां पे आपका enter marks, enter marks MKS is equal to S C dot next I N T. हाँ, बस इतना ही इनपुट करना था। अब स्ट्रीम इनपुट नहीं कराना, स्ट्रीम कब, स्ट्रीम वाला वेरिएबल में कब आएगा, जब if else लगेगा तो जो सेंटेंस था साइंस स्ट्रीम कॉमर्स वही स्ट्रीम में स्टोर कराया जाएगा, जैसे ग्रेड स्टोर कराया जाता था। और यहीं पे आपका ये क्लोज हो जाएगा। उसके बाद अब यहाँ पे वर्ड एलोकेशन, अब देखो बच्चों क्योंकि ये user define function है तो फंक्शन के नाम बदलते रहेंगे लेकिन काम नहीं बदलेंगे। तीन ही काम होते हैं, वैल्यू इनपुट कराओ, कैलकुलेट कराओ और प्रिंट कराओ, और इन तीन काम को करने के लिए नाम बदलते रहेंगे। तो वर्ड क्या है, एक्स एलोकेशन। अब एलोकेशन में उन्होंने कहा इफ, अब सीधे इसमें if else लगना है। इफ जो मार्क्स था, if marks MKS greater than equal to 300, तो यहां पे स्ट्रीम में स्ट्रीम इज इक्वल टू इसमें लिखा है साइंस एंड कॉमर्स। अब बच्चों आपसे क्या हो, हाँ साइंस एंड computer. अब बच्चों यहां पे गलती होगी आपसे कि कभी भी कैरेक्टर वैल्यू या स्ट्रिंग वैल्यू, वैल्यू की बात हो रही होगी तो मैं यहां पे ऐसे लिख दूंगा, देखो सही है।
यस, स्ट्रिंग है तो डबल कोट्स, कैरेक्टर है तो सिंगल कोट्स। ये आप भूल जाते हो, ये भूलते हैं बच्चे। तो मैंने कहा है कि क्या करो अगर ऐसा कुछ हो रहा है, ये मतलब नहीं है, सेंस क्लियर होना चाहिए। एंड हमने थोड़ी बनाया था, इंग्लिश ने बनाया था, तो एंड का मतलब एंड ही रहेगा। वैसे आप वैसे लिख देना। अब एक से अधिक कंडीशन तो एल्सिफ लगाएँगे ना, एल्सिफ एमकेएस। देखो हमने जब आपको बताया है कि जब दो कंडीशन दी होती तो पहली कंडीशन में हमेशा ग्रेटर देन इक्वल टू रहता है, दूसरी कंडीशन में हमेशा लेस देन इक्वल टू या लेस देन खाली रहता है। तो वो फॉर्मेट यहीं पर दिया गया है, greater than equal to 200 and and MKS. और कई बच्चे एमकेएस लिखना भूल जाएँगे, जैसे इधर वेरिएबल तो लिख दिया और आगे नहीं लिखेंगे, जबकि दोनों जगह आपको लिखना है। और यहाँ पे लेस देन 300, ये हमेशा चेक कर लो कि जैसे इक्वल टू 300 तक हो चुका है तो अब यहाँ पे इक्वल टू 300 नहीं लिखा जा सकता, क्योंकि दोनों में से कोई एक ही कंडीशन ट्रू होनी है ना। जैसे ये ग्रेटर देन इक्वल टू लिखा तो इक्वल टू का मतलब 300 तक हो गया है। अब यहाँ पे अगर इक्वल लगा दे तो ये भी तो 300 हो जाएगा ना फिर, तो इसलिए लेस देन 300 लिखा जाएगा। और बिलो लिखा भी है वैसे। Stream is equal to commerce, commerce and computer, तुम्हारे चक्कर में एंड लिखना पड़ गया। <clears throat> एल्सिफ क्या था, MKS, MKS greater than equal to 75 and MKS less than 200। अगर ये है तो stream is equal to equal to art. तुम्हारे लोगों के यहाँ आर्ट्स होती है ना, एंड ये क्या था, एनिमेशन, एनिमेशन। <clears throat> और लास्ट वाली कंडीशन को हम लोग क्या कर देते हैं, जबकि लिखा है लेस देन 75, चाहे तो एल्सिफ लगा दें, लेकिन आप एल्स लगा सकते हो, तो ना लगाओ 75 लेस देन वाला। ट्राई अगेन, बच्चों ये कंप्लीट हुआ, उसके बाद आपको ये बंद कर देना चाहिए कर्ली ब्रैकेट, और फिर आपको प्रिंट वाला बनाना है, वॉइड प्रिंट। प्रिंट में इसमें सिर्फ अब जो यहाँ पे टेबुलर फॉर्म नहीं कहा गया, इसमें कहा गया display name age marks stream allocated, यानी कि आपको, आप चाहो तो डब-, अ, वो उसमें टेबुलर फॉर्म में कर सकते हो, लेकिन यहाँ कहा नहीं गया, तो जो कहा नहीं गया वो हम करेंगे भी नहीं। आप यहाँ पर एस ओ पी एल एन पहले यहाँ पे लिख सकते हो एस टी यू नेम, तो अलग-अलग लाइन में हो जाएगा। <clears throat> नेम, फिर S O P L N student age, फिर एस ओ पी एल एन क्या हो गया, name age marks, total marks, और फिर S O P L N stream allocated stream. अच्छा, ये बहुत गलत बात होती है कि जब टीचर सामने हो तो आप टीचर से ही पूछिए, आप बगल वाले से पूछ रहे हो वो जरूरी उसको आता हो, वो कुछ गलत कर दे, हाँ यही तो होता ही है, इसका मतलब आप रॉन्ग हो जाओगे। क्लोज। उसके बाद पीएसवीएम बनाना है आपको, पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन। अब बताओ पीछे वाले जो पिछली बार मुंह बंद करे बैठे थे, अब क्लास का ऑब्जेक्ट बनना है, क्या बनाओगे? हाँ, student OBJ is equal to new student, गोल वाला ब्रैकेट सेमीकॉलन। और स्टूडेंट का एस बड़ा था।
इस तरीके से। और फिर ओबीजे डॉट फंक्शन का नाम क्या था? हाँ ये गलत है, जो नाम है एज इट इज लिखना है आपको, एक्सेप्ट ओबीजे डॉट क्या था, ए बड़ा था छोटा था, ओबीजे डॉट क्या प्रिंट एंड ऑफ क्लास हो गया आपका, ठीक है। अब यहां से कंस्ट्रक्टर कॉल होता है तो डिफॉल्ट कंस्ट्रक्टर कॉल हो जाएगा, सबकी डिफॉल्ट वैल्यू स्टोर कर देगा वो। वापस आओगे यहाँ पे ओबीजे डॉट एक्सेप्ट से एक्सेप्ट पे जाओगे, वहां पे आपको क्या क्या इनपुट करना था, नेम, एज और मार्क्स, तीन चीजें इनपुट करनी थी। वापस लौट आओगे, एलोकेशन में इफ एल्स में जो भी कंडीशन ट्रू हो जाए मार्क्स के अकॉर्डिंग, उसमें स्ट्रीम में वो स्ट्रीम चली जाएगी, स्टोर हो जाएगी, और प्रिंट में जाकर आप यहाँ पर प्रिंट कर दोगे। तो आई होप आप लोगों को अच्छा लगा होगा, और मेरे चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, यही बोलते हैं ना, हाँ तो करना करो, नहीं तो कोई बात नहीं, लेकिन पढ़ो जरूर। ठीक है बच्चों, आज की क्लास यहीं तक रहेगी।